हलो सभी दर्शकों का मेरे चैनल में स्वागत है आज मैं आप सभी लोगों के लिए एक और डिजाइन लेके आई हूँ जो की बनाने में बहुती आसान है और देखने में बहुती सुन्दर है इसका आप थाल पोस्ट, टेबल क्लोथ, डाइनिंग टेबल का मैट, आशन भी ब आप लोगों को डिजाइन बताऊंगी, वो सिरफ 30 फंद बीच के और 6 फंद जालर के, 36 फंद का बताऊंगी, अब इसमें हमने क्या करना है, 3 फंद यहाँ पर छोड़ लेने हैं हमें सफेद, दूसरे जिसका हमने यह हिस्सा बनाना है, उसका हमने यहाँ, अब उसके बाद इसका क्या कर सकते हैं ? 3 फंद यहाँ पर नौ की जगह 18 अगर बढ़ा बनाना है, और जो अठारा है, यह इसकी जगह 36 हो जाएंगे, जालर के हमेशा 6 फंद ही रेखेंगे, ऐसे ही इससे अगर बढ़ा बनाना है आपने, तो यह बीच के हमेशा 3 रहेंगे, यह अठारा की ज़ेगे क्या हो जाएंगे 27 हो जाएंगे 9 दुना 18 नौतिया 27 ऐसे ही यहां पर क्या हो जाएगा 54 हो जाएंगे 18 के मल्टिपर 18 दुना 36 ठातिया 54 यह हिस्सा हमारा 54 फंदों का हो जाएगा और जालर के हमेशा 6 फंद रहेंगे ऐसे ही फिर इससे बड़ा बनाना है आपने यह हमेशा 3 फिर 36 और यह हिस्सा 72 यह हमारे जालर के 6 यह टोटल बन जाएगा अगर हमने 36 फंदे यहां पर रखने है तो यह 111 फंदों का बनेगा तो हमारा टोटल यह हो जाएगा 6 फंदे इसमें जालर के जोड़के 117 फंदे अब मैं डिजाइन बताने जा रही हूँ अभी तक मैंने इसमें सिर्फ 36 फंदे सेंपल के लिए डाल रखे हैं अब मैं बुनना शुरू कर रही हूँ किनारे का फंदा उतारते हुए सारे फंदे अपनी साइड को उल्टे ऐसे बुनने हैं हमने पूरी सलाई हमारी ऐसे अपनी साइड को उल्टी बनती चली जाएगी अब हमारे डिजाइन की दूसरी लाइन किनारे का फंदा उतारते ही अब अपनी साइड को हमने ये सलाई भी ऐसे उल्टी बनानी है ये हमने अपनी साइट को 29 फंदे उल्टे बुन लिए अब हमने क्या करना धागा पीछे करके एक फंदा सीधे बना लेना तीस्वा फंदा हमारा सीधा फिर धागा आगे करना है ये हमने एक फंदा सीधा बुनते ही इसमें जाली डाल देनी है अब हमारे यहाँ पर बचे चार और पांच फंदे एक दो तीन चार ये चार फंदे उल्टे धागा पीछे किया किनारे का फंदा बुनते ही ये हमारे दूसरी लाइन कम्प्लीट होगी है अब हमने क्या करना है ये लाइन उल्टी बुननी है कितने फंदे एक किनारे का फंदा उतारा दो तीन चार पांच और छे ये हमारा फंदा बढ़ गया है अब ये हमने क्या करना है ये फंदे जालर के छोड़ के अब यहाँ पर से हमने ये जो सीधा फंदा बनाया था यहाँ पर से हमने अठारा फंदे गिनने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दज, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा, पंदरा, सोला, सत्रा और एक है अठारा अब हमने क्या करना है दागा हमेशा अपनी साइट से उल्टी साइट से जोड़ना है यह ऐसे यह ऐसे और यह अब हमने ऐसे क्रॉस करते हैं इसलिए वो करना है आगे अब हमारी यह नो फंदे बनेंगे एक फंदा हमने बुन लिया दो, तीन, चार, पांच, छे, साइट, और एके नो अब यह क्या है तीन फंदे हमारे छूट गए हैं अब हमने दागा आगे क्या है दागा आगे करने के बार हमने क्या करना है यह तीन फंदों में से एक फंदा इदर लिया और दागा ऐसे निकाला फिर इस फंदे को हमने इदर डाल दिया और थोड़ा सा धागे को ठीच लिया क्योंकि यहाँ पर गैप ना आए अब यह क्या करना है हरे रंग से हमने नो फंदे उल्टे बनाने हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आथ, और एके, नव फिर धागा पीछे करके हमने आपस में धागों को क्रॉस करके ऐसे थोड़ा सा खीच लेना है फिर हमारे यह सारे फंदे यह अठारा फंदे हमने क्या करने हैं उल्टे बना लेने हैं तारे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, यह सात्रा और दागा पीछे के हैं यह हमारा अठारवा फंदा सिद्धा फिर हमने क्या करना है यह जाली दे देनी हैं और यह जो हमारे सिद्धा फंदा था इसको हमने सिद्धा बुनना है फिर धागा आगे करके यह हमारे चार फंदे उल्टे एक, जालर के हैं जो, दो, तीन, और एक, चार फिर धागा पीछे करके किनारे का फंदा 6 पंदे यह जहां पसे यह तीस पंदे जो यह यहां से यहां तक थे यहां तक हमने उल्टा बनाने हैं सारा एक दो तीन अब जो यह तीस्वा पंदा है वहां पर से हमने फिर गिंती सुर करने एक दो पहले हमारे अठारा बने अब हमारे सोला फंदे बनेंगे यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तीरा चोदा पंदरा और एके सोला अब हमने क्या करना है दूसरे कलर का दागा लेना है इसमें हमने यह महरून कलर ले लिया फिर इसको भी हमने ऐसे ही क्रॉस कर दिया है अब हमने क्या करना है यहां पर फिर हरे को भी इधर को क्रॉस कर देना और आगे महरून बुनना है यह तीन फंदे चार पांच छे साथ आठ और एके नो अब हमारे यहां पर तीन फंदे यह गाजरी कलर के दो फंदे हरे कलर के छूट जाएंगे हमने धागा अपनी साइट को क्या फिर हमने क्या करना है एक फंदा इधर लेना फिर धागा ऐसे लेना है और फिर इस फंदे को ऐसे ही इसमें उतार लेना है और धागा थोड़ा सा खीच के अपनी साइड को फिर उल्टे बुनना है एक दो तीन चार पांच छीज शाथ आठ और एके नौ फिर धागा आगे करके हमने क्या करना है गाजरी कलर का धागा फिर चलना है यहां से जो बचे फिर फंदे होंगे हमने गाजरी कलर से बना नहीं है यह अब शिद्धा फंदा किनारे का अब हमने फिर यहां पर जाली दे देनी है और यह दो और तीन फंदे सिद्धे फिर अब हमने क्या करना है चार फंदे उल्टे अब हमने क्या करना है इस सलाई में यहां पर पहले हमारे 18 छूटे थे फिर 16 अब हमारे 14 फंदे छूट जाएंगे ऐसे करके हमने अपनी साइड को उल्टे बनाने है यह जालर के फंदे छोड के अब हमने क्या करना है यह यह सिद्धे फंदे को लगा के हमने 14 फंदे छोडने है ऐसे एक दू, तीन, चार, ऐसे हमने सारे बुनते ही, यहाँ पर दो फंदे हम फिर हरे रंग के बुन लेंगे अब हमने यहाँ पर चौदा फंदे छोड़ दिये, अब यह फिर नौ फंदे हरे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और एक यह नौ अब हमारे यहाँ पर दो महर उन फंदे छूट जाएंगे, धागा आगे किया हमने फिर हमने क्या करना है, एक महर उन फंदे को इधर से उतार के, यह ऐसे धागा करके फिर हमने इस फंदे को इसी में उतार लेना है, और थोड़ा सा फंदा ऐसे खिच लेना धागे को, क्योंकि बीच में गैप ना आए ऐसे हमने फिर नौ फंदे हरे बुनके, बाकि हमने गाजरी बुनना है, उल्टे में उल्टा और सिद्धे में सिद्धा बुनेंगे, जो जालर के सिद्धे होंगे, फिर हमने धागा पीछे किया, अब हमने क्या करना है, गाजरी फंदे, फिर बुनने है, ऐसे हैं, यह हमारा सिद्धा बंदा के नारिका, अब हमने क्या करना है, यह जाली दे देनी है, फिर एक, दो, एक, दो, तीन, और इके चार बंदे होगे, अब हमने क्या करना है, एक, दो, तीन, यह चोथी सलाई उल्टी आगे, यह, फिर किनारे का फंदा बुनते ही, अब हमारे यहाँ पर हमने यह ध्यान देना है, यह चार उल्टी होने है, एक, दो, तीन, चार, और यहाँ जालियां भी चार बन जानी है, एक, दो, तीन, चार, अब हमने क्या करना है, जो यह जालर की, यह चार उल्टीयां बनी है, कि अब हमने सारी शलाई गाजरी में यहां तक बारा फण्दए हमने उल्टे बुनने हैं जो हमारा ये तीसवा फंदा है ये हमेशा हमने सिद्धा रख रखा है अब हमने क्या करना है धागा आगे करके इस जाली वाले फंदे में ये जाली दे देनी फिर धागा आगे करके अब हमारे जो हमने ये चार फंदे बंद किये थे इन यहाँ पर हमने जाली से बड़े हैं ये चार फंदे इनको हमने उल्टा बना देना और फिर फ्रेल हमारी सुरू हो गई है ये किनारे का फंदा बुंते हैं अब हमने क्या करना है जैसे कि अभी तक मैंने बताया पहले तीन छोड़े थे हमने यहां पे फिर हरे रंग से बना के दो छोड़े फिर महरून से बना के इधर दो छोड़े इधर हम दो बढ़ गए फिर हरे से हमने दो इधर बढ़ गए हैं और दो हमने इधर छोड़ दिये फिर हमने क्या करा महरून से हमने क्या करा दो हम इधर बढ़ गए हैं और इधर अब हम छोड़ देंगे ऐसे ही हम जब तक ये हमारे 30 फंदे तक नहीं आएगा जैसे 28 फंदे तक हमने बुनना है और ये 2 किनारी के फंदे छोड़ देने हैं और फ्रील मैंने जैसे बनाई वैस यह मेरे डिजाइन की आधी पत्ती बन चुकी है जैसे इसमें क्रीम कलर है बीच में एक लाइन वैसे ही मेरे इसमें गाजरी कलर बनाने जा रही हूँ ऐसे ही यह पूरे लाइन गाजरी कलर का बना उड़ी यह जो क्रीम कलर की लाइन थी ऐसे हमने गाजरी कलर के बना दी अब हमने क्या करना है जैसे यह अब यह वाला हिस्सा हमने अभारे से बनाना है यह दो फंदे हमारे फिर गाजरी के आ गए यह सिद्धा फंदा 28, 29 और 30 य ये 39, अब हमने क्या करना है, यहाँ पर हरे धागे से 9 फंदे बुनने है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और एके 9, फिर यहीं से मुड़ जाना है, अब हमने ये फिर गाजरी कलर का धागा लिया, इसको हमने ऐसे लेके फिर इसी सलाई में मूड देना है वा ये 9 फंदे हमने हरे बुन लेने हैं, फिर यहाँ पर हमने गाजरी कलर का धागा लेके अपनी जालर वाली साइड चले जाना है, अब ही मैंने जो 2 फंदे ये 30 और 29, अब ये 2 फंदे इधर को हमारे गाजरी के बढ़ते चले जाएंगे और ये महरून इधर को, डिजाइन बागी आगे हमारा पतिया इधर को बनती चले जाएंगे, अब मैंने क्या करना है ये, महरून धागे से 9 फंदे अब पहले हमारे दो छूटे थे अब ये चार गाजरी हो गए हैं और ये नो तीन चार पाँच छे साथ आठ और एक ये नो फिर धागा अपनी साइड लिया फिर एक खंदा लिया ये धागा पिछे किया हमने फिर धागा को अपनी साइड लेके ये हमने नो के नो खंदे उल् तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, और एके नौ फिर धागा पीछे के हैं, हमने यहां पर से गाजरी धागा ले लेना है ये पहले दो फंदे चूटे थे, अब ये चार हो गए हैं एक, दो, तीन, और धागा पीछे के हैं, ये शिद्धा वोला मिला के चार अब हमारे डिजाइन की पत्तियां इधर को बढ़ने सुरू हो गई हैं पहले दो फंदे छोड़े थे, अब चार, फिर हमने क्या करना है इधर दो बढ़ गए हैं, अब हमने क्या करना है इधर छे फंदे हो जाएंगे हमारे गाजरी कलर के एक, दो, तीन, और एके चार, पांच, और एके छे, अब हमने हरे धागे से बनाना है, एक, नौ फंदे, और ऐसे ही हमारा डिजाइन, जब तक ये गाजरी हमारे अठारा फंदे न हो जाएं, तब तक हमने दो दो फंदे इधर से बढ़ते जाना है गाजरी कलर में, और हरे औ महरून रंग में इधर को बढ़ते चले जाना है, ऐसे ही हमारा डिजाइन बनता चले जाएगा, ये हमारे डिजाइन की पहली कली बनकर त्यार हो चुकी है, ऐसे ही ये सारी कलियां बनती चले जाएंगी, जब ये सारी कलियां बन जाएंगी, तो हमने क्या करना है, इसको ऐ के साथ ऐसे सिर लेना है इसको ऐसे खेश लिया और फिर ऐसे हमने सिर लेना है सिलने के बाद ये हमारा डिजाइन बनकर तयार हो चुका है आसा करती हूँ आप सभी दर्शकों को मेरा ये डिजाइन पसंद आएगा मेरी वीडियो को देखने के बाद सब्सक्राइब व़ लाइक अवसी कीजिएगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद